हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज फाइव पॉइंट टू का क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देख लेते हैं बेटा। स्टेटमेंट क्या है NCERT मैथ में देखेंगे अपने। How many multiples of four lie between ten and two fifty. जो प्रीवियस क्वेश्चन था हमारा उससे कुछ कुछ मिलता जुलता है, ऐसे ही हमें टर्म फाइंड आउट करनी है। क्या कहा है उसने, मल्टीपल ऑफ फोर। क्या कहा है, multiple of four lie between ten and two fifty. Ten से लेके टू फिफ्टी तक मल्टीपल ऑफ फोर कौन कौन सी, कितनी टर्म हमारी लाई करेंगी, एन की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। सबसे पहले देखते हैं बेटा, टेन के बाद जो फोर का मल्टीपल आता है वो कौन आता है, इलेवन भी नहीं है, ट्वेल्व है। ट्वेल्व जो है वो फर्स्ट फोर का मल्टीपल आ गया हमारा। ट्वेल्व के बाद क्या आएगा बेटा, सिक्सटीन, फोर फोर ऐड कर देंगे, सिक्सटीन के बाद ट्वेंटी, इस तरीके से। टू फिफ्टी को फोर से डिवाइड किया हमने तो रिमाइंडर क्या आ जाएगा, टू आएगा। टू फिफ्टी को डिवाइड करके देखना फोर से, तो रिमाइंडर जो आएगा वो टू आएगा। टू इसमें से सब्ट्रैक्ट कर लेंगे तो क्या आ जाएगा, two forty eight. This is the series of multiple of four. ये हमारी सीरीज बन गई। यहाँ पे क्या करना है बेटा, सबसे पहले क्या करेंगे, फर्स्ट टर्म निकाल लेंगे। ए is equal to क्या है हमारी, ट्वेल्व। कॉमन डिफरेंस फोर के मल्टीपल बोला है तो फोर ही है, सिक्सटीन माइनस ट्वेल्व करेंगे तब भी क्या आ जाएगा, फोर। अब क्या करना है, अपने फॉर्मूले पे मूव ऑन करना है। A n is equal to A plus n minus one into D. अब यहाँ पे क्या है, ए एन क्या होता है, एन एथ टर्म, मतलब लास्ट टर्म। लास्ट टर्म क्या है बेटा, टू फोर्टी एट, पुट कर देंगे तो two forty eight is equal to A की वैल्यू क्या है, twelve plus n minus one into में डी क्या है, कॉमन डिफरेंस फोर। ट्वेल्व को लेफ्ट हैंड साइड लेके आएंगे, two forty eight minus twelve is equal to n minus one into four. Two forty eight minus twelve किया तो कितना आ गया हमारा, two thirty six is equal to n minus one into four. Four यहाँ मल्टीप्लाई में लेफ्ट हैंड साइड आएगा, क्या हो जाएगा बेटा, डिवाइड में, two thirty six divided by four is equal to n minus one. Four से इसको डिवाइड किया तो कितना आ गया हमारे पास, फोर फाइव जो ट्वेंटी और नाइन, फिफ्टी नाइन। तो एन माइनस वन, एन की वैल्यू क्या आ जाएगी, माइनस वन को लेफ्ट हैंड साइड लेके आएंगे तो क्या आ जाएगा, fifty nine plus one is equal to sixty. तो एन की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास, सिक्सटी। तो क्या लिख देंगे, there are sixty terms which are multiple of four. I hope ये क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा। कहीं पे कोई डाउट हो तो मुझे कमेंट कीजिए, अदरवाइज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.